नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो है वो 16 टेक्टर की रहने वाली है और ये वीडियो बहुत खास रहने वाली है तो आप इस वीडियो को पूरा देखना भई ये है 16 45 पंदरा और जिन अंकल का ये टेक्टर है ना उससे मैंने बात करी थी तो पहले जो ये टेक्टर लिया मतलब बिवानी से उस बाई ने जिन्होंने पहले डिलर्शिप कर रखी थी 16 की उसने दूसरी डिलर्शिप कर ली तो उसके बाद में काफी दिन का गैप रहा कोई डिलर्शिप नहीं आई बिवानी शायर के अंदर तो अब यस दिप चोवान इंटरप्राइज के नाम से ल उसकाम को करवाने में काफी परेशान नहीं आई तो अब जो भी आसपास के किसान वाई हैं बिवानी के एर जिनोंने टेक्टर लिये थे पहले तो उनका अब समाधान हो चुका है क्योंकि वह बिवानी में डिलर्शिप आ गई है तो अगर आपके पास 16 राप ने नया लिय 17 15 है किस काम के लिए बात करेंगे और इन अंकल जी का एक्टर है और राम्रा मिस्त्री जी कैसे हो ठीक हो तो यह दखो भई अपने मिस्त्री जी काम करने लग रहे हैं इस टेक्टर में तो अब जिसे जिन किसानों ने जो पहली डिलर्शिप से टेक्टर लिये थे न बाई तो उनको कपी समस्य आई काम करवाने में लेकिन अब नई डिलर्सीप आ गई है दूसरे बाई ने कर ली है आगे वीडियो में आपको बताएंगे तो अब आपको शोलिस का कोई भी काम करवाना हो तो बिवानी में आ जाना आप लुआरू रोड पे आपका काम हो जाएगा द आपको अपना इंट्रोड एक्सन दे दो आपको हाथ से हो अच्छा नाम अपना नाम सत्यावान एक्स रपंच को सुझा तो अंकल जी आप यह बताओ जब यह अपने ट्रेक्टर लिया था तो तब डिलर्सीप किसी और के पास थी आपने उसके बाद वो डिलर्सीप हट च पूकी उस चुकी थी बाद में यह डिलर्सीप हुई है तो इसके बीच में आपने काफी परेशान नहीं देखनी पड़ी होंगी काम करवाने वास्ते दिकत आती है दिकत आती है दादरी से मिस्त्री आजा तो दादरी से करवानी पड़ती तो अब यह आप डिलर्सीप डावी आई वेशे तो नहीं आई फिर भी सर्विस करवानी विसके लिए वसके लिए तो अब यह वैसे तो अच्छी बात है कि आपे अपधिया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बद्या दो आजन सियाने के बाद में तो मैं अधर कम से कम मेरे गाउं के दो तिन टर्व अच्छा तो अंगल जी आपने ले रख क्या है 55-55 तो आपने कब लिया था इना डेड़ साल हो गया डेड़ साल हो गया अच्छा-च्छा कैसा है टेक्टर बढ़िया बढ़िया है ठीक है और जो मतलब गार रहा हुआ गारंटे वारंटे बोलती है अभी तक कोई ऐसी समस्या देखो किसान लेगा चीज अपने लिए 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 वो तो मन पसना लगी जाए किसी बुराई तो को निक्रावी तो निक्रावी तेखो सही बात है एक बद चलागी बढ़्टी तो देखो आदमी कितनी खेती करते वो अंकल जी आप इस टेक्टर से आपने वेश्य के अपने नॉर्मली हाँ यह जनाम अच्छान का काम तो किसान का है ता लावर माले जो आ जाओ तो कराएगा काम जी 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 अच्छा तो सर वैसे तो अच्छी बात है जो भी काम होगा तो ज्यादा दूर बागने की जरूत मीं रहेगी ना यह बहुत बढ़िया हो गया य काम आप आपस में बात कर रहे हैं अभी तो वैसे डिलर्शिप हो जाती है फिर वह उठ जाती है तो वैसे यह किसान के लिए वैसे है तो गलत क्योंकि काफी परेशान ने उठाने पड़ जाती बाद मुखिर कोई भी चीज लाले हमना जरूत है उसके शाफ़ते काम तो सार पहले हैं तो आपने देख़्ेंशी हो गई है अब जो भी काम होगा बढ़िया काम हो गया यह तो ना यहां से बारा किलोमेटर तो है अपना काम जी आप चाहिए तो बही यह बात होती है कि जो डिलर्शिप करते हैं फिर वह बाद में उठ जाती है तो जो लोकल एरिया की जो भी किछान भाई होते हैं तो उनको काफी प्रेशान इसने पड़े जाती है तो अब तो काम ठीक हो गया बढ़िया बढ़िया रहे बढ़िया रहा रहे गाए जर वैसे जब यह डिलर्शीप उपन हुई थी तो मैं यहां पर आया था वीडियो बनाए थी मैंने तो तब तो इनका कहना था कि जो भी टेक्तर पहली डिलर्शिप से शेल हुए थे जो भी किसान भाई को कोई भी समस्या है तो आप कभी भी आओ कभी भी फोन करो तो इतनी होने चीए सर्विश लगालो तेल पणी लालो वो तो एक रखां तो भी रहा है अभी दो दिन नहीं नहीं तो किस तरह रहा है नुटावागा और यह जो भी काम होगा च्छोटा मोटा तो यहां पर आराम से हो जाएगा तो भाई वीडियो बनाने का यही मक्सद था क्योंकि भाई डिलर्शिप पहले हुई थी तो वहां से जितने विटेक्टर से लुए तो उनको काम से काम करवाने के लिए वह काफी परेशानी उठानी पड़ती थी अब यह भाई लवारू रोड के उपर दोस्तों में एक ब खतम हो चुका है और यह लुवारू की तरफ रोड़ जार भाई यहां पर इनकी डिलर्शिप है नजदी की पाउर ट्रक अजंशी है और यह गंदा नाड़ा बोलते हैं यहां पर एक बर हम जिन्होंने डिलर्शिप कर रखी है उनसे भी दो बाते करेंगे और यहां पर प्रेक्टर शोलिच का खरीदना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर शंप्रक कर सकते हो